अब देख रहे हैं श्रेश्ट भारत भावी जी घर पर है यह सिरिफ एक सीरियल का नाम नहीं है बलकि कई लोगों के हसने का जरिया है आज भी भावी जी के नाम पर हमें सिरिफ दो लोग याद आते हैं अंगूरी भावी और विबूती नारायन मिश्रा जिनको महले वाले न अब तक तो आप समझी गए होंगे कि आज हमारे शो के गैस्ट कौन होने वाले जिया मिलिये आसिफ शेक से उर्फ भी भूती नारायन मिश्रा से सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है श्रेश भारत पर तो भी उती जी कैसन बाद मैं हम आप से थोड़े से होट हो गए है आपके अनिया बहुत-बहुत दो नारायन मिलिये जानना चाहूंगे कि आप इफटी जानना चाहूंगे कि आप इफ्टी जाएं कि उंबर में इतनी फिटनेस रखते हैं कहीं आप अनियल कपूर्स से इंस्पाइट नहीं हैं तो नहीं हैं। जो यह पता है कि यह बता चाहिए की अप जो गुईया का नाम लेते हैं पुरे शोवे यह जिए खाते हुए आपका भी दिखे नहीं किया है यह जब चकर क्या है गुईया का ज़िए अर्भी को चाहते हैं यह करा इसनल है लेकलन आटो इसनल पहल गूंच कर रहा हुआ को था हुआ है अधगी जा सुर्साइट साहँ कहा हैं लेकिश कि अपिटें का एक इसनल कि जाती है कानपूर के महले पर बेस्ट है तो शुरुवात में ये कानपूरिया जो लैंगुज पकड़ने में कुछ दिक्कत आई आपको नहीं मेरे मेरे फादर मदर दोनों वारनसी के हैं तो हमारा बनारस से रापतर आए जाना अना होता रहा है बनारस तो चुटियों में जाया करते आपको आसिफ शेख नाम से कम ही लोग जानते होंगे आपका जो सीरियल के करेक्टर वो इतना दमदार है तो लोग आपको कही एरपोर्ट पर या कहीं पर भी स्पॉर्ट होते तो आपके असली नाम से बुलाते है कि जो सीरियल में नाम है उसके तुरू आपको इंटर्जि पर भूतिया बलाता है लेकिन असिफ यह नहीं बलाता है जी सर तो आपको कैसा लगता है जब आपको एक कैरेक्टर से इतने मशूर होगे घर घर में फेमस हैं और लोग शाम होते ही बैठ जाते हैं कि सब मिलके देखने के लिए बैठते हैं कि हाई ये शो देखना और आज इनको देखना है विभुती जी आज क्या कर रहे हैं अंगुरी जी के साथ कैसे चेड़ रहे हैं उनको ये बड़ी अच्छी ग्रेट फीलिंग मैं बयान नहीं कर सकता हूं कि कैसी फिलिंग होती विकास लोगों ने इतना प्यार दिया और कंसिस्टेंसी के साथ दिया प्या सब्सक्राइब करना कि आपने फिल्म भी किये हैं और कॉमेडी करना ऐसा माना जाता है कि किसी को हसाना बहुत मुश्किल होता है तो आपका क्या मानना इस पर देखिये मैं जादा इसके बारे में चाहूंगा मैं तो इतना ही कहना चाहूंगा कि कॉमेडी कैसी चीज है यू हव इन यू और यू डोंट आव तो मुझे बड़ा सहच लगा शुरू से कॉमेडी करना अला कि मैंने अपने कॉमेडी का है कि उसमें चोड़ी-चोड़ी चीजें निटिग्रिटी आइड करना उनको उसको और ज्यादा विकॉस किया है कि वक्त के साथ-साथ यूर और तो और प्रोग्रेस हम नौ साल से कर रहे हैं आपको नौ साल में आपको सेम चीज़ दो नहीं जै सकते हैं ना वी आपके बीबी खुद इतनी सुंदर हैं फिर आप अंगुरी भावे के पीछे ऐसे गूमते क्यों रहते हैं आपके मेसेज नारायन जो है तिवारी जी भी उन पर फिदा है तो कैसा कभी कॉन्फलिक्ट होता है कि आप मेरी बीबी के बिच्छे में आपके बीबी के पुरानी फिलाउस्टी है कि आपकी बीबी कितनी भी हसीन हो आपको पड़ोसे के बीबी बेटर लगती है तो ये बैसे लिए श्रू अशीज में बेस्ट है कि मतलब आपके पास कुछ भी है यह लीस्स ना इंट्रस्टे इन आपको उसके पास क्या है इस पोर एंटेस्टे अच आपके बीच में आपको आपको तो सेट में मुस्टी के बीच में वो सारी काम आप लोग अपने सीन्स याद कर लेते होंगी क्यूंकि मस्ती दो चलती होगी तभी हम लोग जो देखते हैं वो हम कि कि आप लोग एक कम दिन से करते हैं मुझी सुट्प और हम लुग इसका इसका अइध कर एक्टर कर रहें तो इसका अन्गारा कर सकता है हसी मधाख होते रहने हम लोग क्या कि जब रहसले और रहसलड के आइसा होता है कि आजह था गंटे सपाला अब शकर रोटीन और हम लोग जाते ही चलो बहें रहसल बात चाहत करें आप शीड realm कीचे उसके बाद नहीं साथ देसी तो उसका इक अलग मज़ा है अच्छा अंगूरी भावी के साथ जिस तरह से आप बात करते हो उसका कुछ डायलोग्स अगर आप तो सुना दे हमें कि अगर मैं अंगूरी भावी हूं मैं आपको कुछ पूछ रही हो कि कैसनबा आप तो ल सर आप हमेशा ही देखे जाते हैं कि वो अंगूरी भावी को आप करेक्ट करते रहते हैं वो कुछ भी इंग्लिश की वर्ड बोलते हैं आप उनको सही करते हैं तो इसमें आपको कितना मज़ा आता है कि इसकी जगा यह बोलो तो ज़्यादा बेटर लगेगा और तो इसके बाद उसकी साथ जो बोलती है फिर उसका हम लोग कुछ उसका एक दूसरा इंपरवाइस करके कुछ एड कर देते हैं तो वो सब इसा इसा लेक टीम टीम वर्क एवरीबडी गेच इनवाल कि अपने इ कोशिश रहती है कि हमारा सीन में सीन में हमारा अच्छा कॉमेडी का फ्लेवर रहे उसका जिस भी ना खतम हो और एक बेट पकड़ के असर है ऐसा नहीं हो बेगी लेकिशे स्माइल इस मोज इनफ कि आपने देख्टे आपको एक चारे पर स्माइल ही आगई तो हमारी कोशि कि दिन भर की ठाकावट जो होती हम लोग की वह आप लोग की सीरियल देखे एकदम हसी तो आही जाती और सारी चीज़े टेंशन वगएर सब हम भूल जाते हैं सर सलमान के साथ भी आपने काम किया तो क्या कभी सलमान की तरफ से आपको बिग बॉस में आने का ओफर मिला क्य दिन तिन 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 विए बिग पॉस मुझे कभी एक्साइट ने किया I don't know baby it's a very exciting thing for a lot of people but for me it was never exciting और जब initially जब खांसाब ने जब सलमान ने जब शुरू किया ताए शोव ताइट ताइट आइट ने करेगा तो मैं I said no I'm not cut out for this मेरे में वो है नहीं कि I'm an actor and I want to live like an actor. कोह आपका कोई ऐसा dream role रह गया है कि हाँ आगे भाबी जी घर पे है इसके बाद अगर मैं कुछ करूंगा तो इस type के roles करना है मुझे यह dream role है मेरा यह आप एक writer conceive करता है और आप character देता है तो उस ताइम आप उसको conceive करके एक portrait करते है एक different character का तो मैंने अभी तक I have done more than 325 characters in this show तबा 300 के ओपर मेरे character कर चुका हूँ और that way क्या है कि excitement मेरे हमेशा रहती है कि मुझे कुछ नया करने का चौक है कुछ different करने का चौक है तो I get the meat तो उसमें क्या होता है कि that character becomes most important for those 5-6 days जो मैं उसकी shooting कर रहा होता है उसके बाद I put it aside, ऐसा मुझे कुछ future में कोई ऐसी चीज exciting करें कुछ ऐसा तो मुझे नहीं लगता मैंने mostly sub-cheats cover लिए इसमें लेकिन पिर भी कोई exciting character होता है कुछ different होता है कुछ different होता है कुछ अलग होता है कुछ उसकी अलग nuances होती है अगर मस्ती करना चाहें तो किस ताइप करते हैं अंगूरी भावी को जैसे आप छेड़ते हैं जैसे हम serial में देखते हैं तो उस ताइप के अगर वो गुस्ता हो जाती है कुछ होती तो कैसे मनाते हैं आप नहीं घर में बड़े honest रहना पड़ता है आपको बश्य पता नही तरीखे, और शोर में और अलग शोर में तो वहां पर यू कि नोट उसके इज़ा है पर इस इस सब्सेंग कि घर मेहारा चाहिए, प्राइब करते जा एक्टिज अट एम, जाना चाहता हूं मैं कभी दोस्तों में इसमें उसमें कभी I don't behave like an actor मैं एक नॉमल आदमी रहके एक नॉमल जिंदी की जीना चाहता हूं that's why I do sir OTT का platform जो है हर किसी के लिए आजकल बहुत ही एहमियत रखता है OTT platform तो क्या आप OTT पर भी कुछ करने वाले हैं जल्दी like series और ऐसे करने वाले हैं और मैं जरूर करना चाहूंगा because OTT is a great platform आपे आपको अच्छी you know you get good productions you get good content और इतनी bandings में इतनी bandings में इतनी bandings आपको television में तो काफी it's a great platform और मुझे अभी तग को ऐसा interesting role नहीं मिला है हाला कि लोगों ने अप्रोच किया मुझे कई roles के लिए लेकिन मुझे ज़ादा interesting नहीं लगा और ज़िसरो लगे का I will definitely definitely do and I would love to do OTT आप करना चाहूंगा मैं लेकिन कोई interesting role आपको ज़रूर करूंगा लेकिन कोई interesting role आपको कब देख सकते हैं देखे मैं चोटी मोटी adverts करता रहता हूं adverts that I keep on doing basically this acting base ads करता हूं तो वहां तो आप देख सकते लेकिन अभी फिलाल तो ऐसा कुछ pipeline में नहीं है कि मैं आप से कह सकों कि यह after few months आपको ऐसा दिखूंगा लेकिन definitely कुछ एक चीज़े हैं जो materialize हो रही है अगर कुछ होगा तो definitely I'll let you do for sure हम show में देखते हैं कि तिवारी जी आपको छेड़ते हैं कि आप ये नल्ला है और आप तिवारी जी को छेड़ते हैं कच्छा बन्यान का business करता है तो यह no joke आप लोग जो करते हैं तो scene जब मिलता है तो इस पे पहले आप off screen जाके कुछ improvise करते हैं या आप जैसा मिलता है उसी को करते है प्रॉसेस क्या होता है कि scene हमारे पास आता है तो scene को मेरा अपना प्रॉसेस है कि मैं scene को कम से कर दो तीन बार पढ़ता हूं पहले बार तो as a scene पढ़ता हूं second time scene को समझता हूं कि क्या राइटर क्या कहना चाह रहा है scene के तुरू और चौथा third time मैं अपने आपको कि I'm playing this character so मैं अपने हिसाब से scene पढ़ता हूं you cannot change the structure of the scene structure remains the same but the only thing is what you change what you add is like your vocabulary आप आप कर लेते हैं कोई आपको nuances आपकी से add कर लेते हैं process में यह attitude change कर लेते हैं तो क्या उसको हम basically we like to कि अगर suppose scene में वैसे element humor कम है तो we try to instill some humor in the scene the reason to use a TV अब करते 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 कितना experience हो गया कि now we know that is a scene बहुत अच्छा नहीं है अब बढ़ा वीक सीन है तो like let's add on to it. हाला कि our writer Manu Santoshi is the finest writer's comedy which is better colleague नहीं सकता इतना बता दूना लेकि क्या होता है कर आप मोमेंटमे के चीज आप मिसका प्साउट कर जाते हैं तो भी लाइक तो add on those things और वो मैं फिर आपसे कह रहा हूं कि actor का input हर सीन में बड़ा जरूरी होता है अगर अपना input अच्छा नहीं डालेगा तो सीन में फ्लेवर आही नहीं सकता आप दोरो का रिष्टा ओफ स्क्रीन कैसा है वन्मोहन तेवारी और भी भूतिनारा और मिश्रा जी का I have lot of respect for Roitash and we respect for you know we respect for each other and I won't say we are great friends but we have a very cordial relationship हम लोग एक दुसरे काम को appreciate करते हैं और I am extremely fond of him as a person he is a great guy, he is a great person, बहुत अच्छे इंसान है और non-hazzle और हमारी आपसी compatibility बड़ी अच्छी है कि हम कुछ एक दुसरे की जब खिली उड़ाते हैं तो he takes it nicely and I take it nicely तो यह सब चीजे हैं जो हम लोग शुरू से करते हा रहें और दुसरी बात है कि it's been more than nine years of the show but हमारा कभी किसी बात पे कोई confusion नहीं हुआ, कभी किसी बात पे कोई मनमुटाब नहीं हुआ, we are always on the same page और हमें आग दुसरे के साथ काम करने का बड़ा मताता I'm really fortunate to have a co-actor like him, he's generally great to watch Sir, जाते जाते आपसे यह जानना चाहूँगे कि अंगूरी भावी अगर नाराज है तो आप उनको मनाएंगे कैसे आपके अंदाज में? Basically, क्या है कि इसमाइज पुट लिटल लिटल तिंग्स तो इसमें मैं कईवार राजश अन्ना बन जाता हूँ, कभी शिक्पूर बन जाता हूँ, कभी कुछ बन जाता हूँ तो भावी जी रोरी होती है तो जाता हूँ भावी जी एनासों को पॉंच डालिए I hate you and I love you जा बोले, मैं का भावी जी I really care for you Thank you so much sir, हमसे बात करने के लिए वक्त निकालके और हम तो यह चाहेंगे कि आप ऐसे ही हमें हसाते रहें हम हसते रहें और आपका सफर यूँ ही अच्छे से चलते रहें Thank you so much sir तो यह थे हमारे साथ आसिफ शेक उर्फ भीवूती नारायन मिश्रा जिन्होंने हमें बहुत सारी चीज़े बताई और साथ में बताए कि अंगुरी भावी अगर नारास हो जाती है तो कैसे वो उन्हें मनाते हैं फिलाल के लिए इतना ही बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें श्रेश्ट भारत